Hello angels, welcome back to my channel YizhanAngel fanfiction explained in Hindi. तो चलिए फ्रेंड्स, आज ना मैं आप लोग के साथ एक नई स्टोरी स्टार्ट करने वाली हूँ। ये जो स्टोरी है ना, ये एकदम बहुत ही अलग स्टोरी होने वाली है, बहुत ही डिफरेंट स्टोरी होने वाली है। इस स्टोरी के जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो lanwangji और वेई वुशियन रहेंगे। इसमें जो टॉप है वो lanwangji रहेंगे, बॉटम जो है वेई वुशियन रहेंगे, यानी कि ये wangxian स्टोरी है। ये जो स्टोरी है इसमें कुछ सिचुएशंस जो है ना आपको अनटेम्ड की याद दिलाएंगे, पर स्टोरी लाइन या जो भी रहेगा वो बिल्कुल ही डिफरेंट रहेगा। हाँ, कैरेक्टर्स के नाम जो है ना मैंने अनटेम्ड में, अनटेम्ड जो है ना, जो ड्रामा है या जो मोड ऑफ जोशी बुक है उसी के कैरेक्टर्स पे बेस्ड स्टोरी लिया है, ताकि आप लोग ना इमेजिन करने में ईजी रहे बोल के। और जो स्टोरी लाइन है ना, इसको मतलब मैंने काफ़ी दिनों से मन था कि मतलब ऐसी कोई स्टोरी जो मैं लिखूं, लिखने का तो टाइम मुझे बिल्कुल नहीं मिल रहा है कि पर्सनल लाइफ इतना सुपर बिजी है, तो ठीक है एक्सप्लेन करती हूँ। एक्सप्लेन करने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो एक्सप्लेन कर ले रही हूँ। ये है कि मैं टाइम जिस हिसाब से मुझे मिलेगा मैं उसी हिसाब से इसको रिकॉर्ड करूँगी, यानी कि क्योंकि ना दूसरे वाले चैनल पे मैं खुद ही का स्टोरी अभी शेयर कर रही हूँ, खुद ही का बनाया इमेजिन किया हुआ स्टोरी, तो दोनों को ना वर्ल्ड बनाने में मुझे काफ़ी टाइम लग जाता है यार, क्योंकि लिखा हुआ नहीं है स्टोरी कहीं पर भी, तो होता है ना इमेजिन करना पड़ता है, फिर उसको आउटलाइन बनाना पड़ता है, फिर आपसे एक्सप्लेन करना पड़ता है। तो मैं कोशिश करूँगी कि दोनों में ही एक एक एपिसोड जो है रोज़ करूँ, और अगर नहीं हो पाता है तो मैं थोड़ा लंबा जैसे होता है ना थर्टी फोर्टी मिनट्स का वीडियो बनाऊंगी, जैसे कि मैं बनाती हूँ। लंबा वीडियो रहेगा पर ऑल्टरनेट डे में दोनों में शेयर करूँगी, जैसे मुझे टाइम मिलेगा उस सिचुएशन पे बेस्ड जो है ना मैं दोनों को शेयर करूँगी। तो आई होप आप लोग मेरे सिचुएशन को समझेंगे, मेरा साथ देंगे, क्योंकि होता है ना पर्सनल लाइफ भी ज़रूरी है यार, ये तो एक साइड में बस ऐसे ही कर रही हूँ, है ना, तो आप लोग समझिएगा इसको। और प्लीज़ रिक्वेस्ट है, जो भी मेरी स्टोरी को सुन रहे हैं आगे भी सुनेंगे, जिनको स्टोरी मेरी अच्छी लग रही है, डिफरेंट लग रही है थोड़ी सी, और ऊपर से मैं काफ़ी फास्ट एक्सप्लेन करती हूँ, बोलती काफ़ी फास्ट हूँ मुझे पता है, तो होता है ना फास्ट एक्सप्लेन करती हूँ। और मैं मतलब होता है ना स्टोरी से वीडियोस भी लंबे लंबे ही बनाती हूँ, तो आप लोग को अच्छा लगता होगा। देखा मैंने कितनी लंबी लंबी स्टोरीज जो है ना उसको बिना खींचे ही होता ना, ताकि आप लोग का इंटरेस्ट बना रहे, वैसे ही कोशिश करती हूँ। तो आप लोग भी मुझे मोटिवेट कीजिए, मेरे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए, दोनों वाले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं इतना मेहनत कर रही हूँ ना यार। सब्सक्राइब करोगे तभी तो मतलब होता ना मेरा भी कुछ होगा। अभी तो मेरे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर जो बेसिक होते ना वो भी नहीं हुए हैं, और इतने काफ़ी लेट हो गया, मुझे लग रहा है अभी होने टाइम भी लगेंगे। जो भी है ये मैं कर रही हूँ क्योंकि मुझे खुद का भी इंटरेस्ट हो तो मैं कर रही हूँ, तो आप लोग भी मुझे मोटिवेट करते रहो। जिनको अच्छी लग रही है ऑब्वियसली उनके लिए बोल रही हूँ, जिनको अच्छी लग रही है जो सुन रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। प्लस जो ऑल का जो नोटिफिकेशन है ना उसको बिल्कुल ऑन कर देना, ताकि होता है ना बेल आइकन में जो ऑल का नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर देना, ताकि आप लोग को ना सारे वीडियोस का जो है ना तुरंत ही आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे। क्योंकि मेरा एक फिक्स टाइम नहीं है कि मैं इसी टाइम पे अपलोड करती हूँ, मुझे जब टाइम मिलता है तब रिकॉर्ड करती हूँ, और उसी उसी के हिसाब से टाइम मिलता है तो एडिट करके फिर मैं अपलोड करती हूँ। तो आप लोग बिल्कुल उसको नोटिफिकेशन ऑल का ऑल का जो है ना उसको ऑन कर देना। तो चलिए ये स्टोरी को स्टार्ट करते हैं।
ज़्यादा पक पक नहीं करती हूँ मैं। तो स्टोरी का जो फर्स्ट एपिसोड है उसको मैं वर्ल्ड बिल्डिंग पे, यानी कि जो वर्ल्ड है उसके बारे में बताने में बताऊंगी आपको और कैरेक्टर्स के बारे में बताऊंगी। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारी स्टोरी है, इसके जो दुनिया है ना, ये कल्टीवेशन की दुनिया है। और यहाँ पे जो मॉर्टल लोग जो होते हैं ना, यानी कि जो हमारे जैसे इंसान हैं जो मर जाते हैं, यानी कि जो कल्टीवेशन नहीं कर पाते, जिनके बॉडी में स्पिरिचुअल पावर नहीं है, वो लोग इस दुनिया में, इस जगह में, कंटिनेंट में नहीं रहते हैं। ये जो कंटिनेंट है इसका नाम है क्लाउड रिसेस और यहाँ पे सिर्फ इमॉर्टल्स रहते हैं, ठीक है। और इमॉर्टल्स जो है ना, मतलब आ, मतलब का, काफ़ी ज़्यादा ही प्रॉस्परस है, काफ़ी ज़्यादा मतलब उन्नत होते हैं ना, उन्नत सभ्यता है इनकी। और क्योंकि इस एरिया में ना, इस कंटिनेंट में जो है मॉर्टल्स नहीं है, तो ओनली कल्टीवेशन सेक्ट्स ही हैं। ओनली जो होता है ना, जो सेक्ट्स रहेंगे, जो भी इंसान कैरेक्टर्स रहेंगे, वो किसी न किसी सेक्ट को बिलोंग करेंगे। तो चलिए पहले हम अपनी सेक्ट के बारे में जो होता है ना उसके बारे में बात करेंगे। जो हमारा सेक्ट है इसका नाम है लैंड क्लैन सेक्ट। ये जो क्लाउड रिसेस का सबसे मेन, सबसे बड़ा सेक्ट है। और जो क्लाउड रिसेस का जो मेन सेक्ट है लैंड सेक्ट, लैंड सेक्ट के ही दोनों डिसिप्लिन्स रहेंगे, lanwangji और वेई वुशियन। इसमें जो है ना अनटेम्ड से थोड़ा डिफरेंट है, दोनों एक ही सेक्ट के लोग रहेंगे, यानी कि lanwangji भी लैंड क्लैन सेक्ट का रहेगा और वेई वुशियन भी जो है ना वो भी इसी सेक्ट का एक मेंबर रहेगा। अब lanwangji और वेई वुशियन के कैरेक्टर पे उनको एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको इस वर्ल्ड के बारे में बताती हूँ कि वर्ल्ड में क्या क्या है। आप लोग ध्यान से सुनना इस बात को, है ना, ताकि बाद में कन्फ्यूजन ना हो। इस वर्ल्ड में कल्टीवेशन के तीन स्टेजेस रहेंगे। पहला स्टेज रहेगा अर्थ स्टेज, ठीक है, और दूसरा स्टेज रहेगा आपका हेवनली स्टेज, तीसरा स्टेज रहेगा सिलेस्टियल स्टेज, ठीक है। और जो तीनों स्टेजेस रहेंगे वो भी तीन पार्ट्स में डिवाइड रहेंगे, यानी कि अर्थ स्टेज के तीन पार्ट रहेंगे, अर्ली स्टेज, मिड स्टेज और पीक स्टेज, ठीक है। मतलब कि सबसे नीचे, फिर मध्यम और फिर सबसे ऊपर का स्टेज। जैसे कि पीक स्टेज जिसने मतलब होता ना पार कर लिया, वो जाएगा नेक्स्ट स्टेज में। तो ऐसे ही तीन स्टेज है, तीन स्टेज के तीन डिवीजन है, समझ गए। तो अर्थ स्टेज है early, mid, peak. Heavenly stage होगा, उसका भी होगा अर्ली, मिड और पिक। और सिलेस्टियल जो सबसे ऊपर वाला स्टेज रहेगा उसकी भी तीन स्टेज रहेंगे, अर्ली, मिड और पिक।
ठीक है, जो ये जो स्टेजेस है ना, ये जो कल्टीवेशन वर्ल्ड में जो ये स्टेजेस जो बोल मैं आपको बता रही हूँ, ये सारे अलग अलग स्टोरीज के ना, जियान जिया वुशिया में सबके अलग अलग स्टोरीज रहते हैं, अलग अलग स्टेजेस रहते हैं, कोई फिक्स नहीं रहता। तो ये जो तीन स्टेज है ना, ये मैंने अपने fanfiction के लिए, अपने वर्ल्ड के लिए बनाया है कि इसमें तीन स्टेज रहेंगे। ज़्यादा मतलब इसमें भी काफ़ी सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं जो वो सब मैंने नहीं डाले हैं, ताकि जो फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं वो कन्फ्यूज़ ना हो। तो आई होप यहाँ तक आप लोग बिल्कुल कन्फ्यूज़ नहीं है। समझ लीजिए, होता ना हर एक कल्टीवेशन का तीन पार्ट है, तीन पार्ट के भी तीन पार्ट है, समझ गए। अब जो है ना ये कल्टीवेशन का स्टेज कंप्लीट हो गया। अब हम आते हैं lanwangji और वेवुशियन के ऊपर। जो हमारा मेन कैरेक्टर होता है वेवुशियन, वेवुशियन जो है ना मतलब वो क्लाउड रिसेस का ही एक डिसिपल है और वो क्लाउड रिसेस के जो मेन सेक्ट लीडर हैं उनका पर्सनल डिसिप्लिन है, यानी कि वो जो उनका उत्तराधिकारी बनेगा, ठीक है। और जो वेवुशियन है वो काफ़ी स्पेशल बॉडी के साथ पैदा हुआ है, मतलब वो इतना स्पेशल बॉडी के साथ पैदा हुआ है ना कि वो थाउजेंड ईयर्स में किसी किसी एक पर्सन के पास जो है ना ऐसा बॉडी होता है। अब इसके बॉडी में क्या स्पेशल है क्या नहीं ये हम आगे जानेंगे, पर जैसे कि वेवुशियन जो अनटेम्ड में था वैसे ही इसमें भी जो है ना मतलब जो वेवुशियन है यानी वेइंग है, दोनों का बॉडी काफ़ी स्पेशल है। और जब बहुत यंग था तो मतलब होता ना तभी मतलब किसी वजह से जो जो सेक्ट मास्टर है लैन किरण, उनको जो है ना वेवुशियन मिला था और उसको वो ले गए थे। और ले जाने के बाद ना उनका उसका बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन देख के और उसका कल्टीवेशन में उसका इतना फास्ट प्रोग्रेस देख के ना जो लैन किरण है उन्होंने वेवुशियन को अपना पर्सनल डिसिप्लिन बना दिया था। पर्सनल डिसिप्लिन का मतलब, डिसिप्लिन का मतलब होता है कि वो उनका उत्तराधिकारी बनेगा। ऐसे तो बहुत सारे पर्सनल डिसिप्लिन रहेंगे, पर जो लान मन सॉरी वेवुशियन है वो लन किरण का जो है ना उत्तराधिकारी बनेगा, यानी कि उनके बाद जो है ना सेक्ट, अगर सब कुछ ठीक रहा तो वो सेक्ट लीडर भी बन सकता है। जो वेवुशियन है उसका कैरेक्टर जो है वो मतलब थोड़ा सा कोल्ड है, एलूफ है, मतलब होता ना जैसे कि lanwangji का कैरेक्टर था ना वैसे ही कैरेक्टर इसमें वेवुशियन का रहेगा। मतलब होता ना उसको इतना दुनिया से लेना देना नहीं है, उसका मेन मोटिव है कल्टीवेशन करना और मतलब होता है ना हेवनली जो स्टेज है मतलब उसको क्रॉस करके सिलेस्टियल स्टेज तक जाना और सिलेस्टियल स्टेज को भी मतलब होता है ना उसके पीक तक जाना, यानी कि कल्टीवेशन वर्ल्ड के टॉप तक जाना उसका मेन एम है। जो पूरा क्लाउड रिसेस है उसमें वेवुशियन का नाम मतलब ना इतना फेमस है कि हर कोई उसे जानता है। और मतलब होता ना वो मतलब इसलिए भी फेमस है, एक तो वो लन किरण का पर्सनल डिसिपल है और ऊपर से ना इतने कम एज में उसने जो है ना ऑलरेडी ऑलरेडी जो है वो अर्थ स्टेज जो है उसको क्रॉस करके वो अभी हेवनली स्टेज में पहुंच गया है। हेवनली स्टेज के ना वो मिड रिलम तक पहुंच गया है इस एज में ही, मतलब जो कि काफ़ी मतलब उम्र दराज लोगों को मतलब मिलता है ये स्टेज क्रॉस करने में। वो इतना जीनियस है कल्टीवेशन में कि अभी इतने कम एज में ही वो जो है अर्थ स्टेज के तीनों रैंक्स को, यानी कि अर्ली, मिड और पीक तीनों क्रॉस करके वो हेवनली स्टेज में पहुंच गया है। हेवनली स्टेज को भी क्रॉस करके ना वो हेवनली स्टेज के मिड रैंक में अभी अभी जो रिसेंटली है ना मिड स्टेज में पहुंचा है, इसलिए उसका और ज़्यादा नाम हो गया है कि इतना कम उम्र का आदमी है और वो हेवनली स्टेज में पहुंच गया है। तो सब लोग उससे मतलब बहुत जीनियस हैं, बहुत उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं। और मतलब उसका होता है ना पूरी दुनिया में उसके फैंस हैं, उसके मतलब होता है ना उसके चर्चे हैं, पर उसको मतलब हो ना वेई वुशियन को पूरी दुनिया से कोई इंटरेस्ट नहीं है। उसका बस इंटरेस्ट है कि हाँ उसे जितना जल्दी हो सके अपने कल्टीवेशन इंप्रूव करना है और अपने लाइफ टाइम में उसे जो होता है ना सेलेस्टियल रिम को टच करना है। जो हमारे क्लाउड रिसेस के इस स्टोरी जो है, इस स्टोरी के दूसरी मेन कैरेक्टर ऑब्वियसली लानवंजी है, यानी कि लानजान है। और जो लानजान है ना वो भी लान सेक्ट के ही एक डिसिपल हैं, यानी कि स्टूडेंट है। पर वो मतलब होता ना जैसे कि मेन स्टोरी में दिखाया गया था अनटेम की वो कि लान क्लैन के ही मेंबर थे, लान किरान के भतीजे थे, वैसा कुछ नहीं है इस स्टोरी में। वो लान क्लैन के ही एक डिसिपल हैं, पर इतने इम्पोर्टेंट नहीं है अभी इस कैरेक्टर में, अभी इस स्टेज में जो है इतने इम्पोर्टेंट नहीं है। और उनका जो पावर है ना वो मतलब जो कल्टीवेशन का पावर है, प्राउस जो बोलते हैं उसको, वो इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, स्पेशली वेई वुशियन के बराबर तो बिल्कुल ही नहीं है। तो इसीलिए ना अभी तक इस स्टोरी में जो है जो वेई वुशियन है उसके पावर से लानवंजी का जो पावर है ना वो काफ़ी नीचे है अभी इस स्टेज में, इसलिए ना वो उसके कंपेयर में काफ़ी ऑर्डिनरी है। लानवंजी जो है काफ़ी ऑर्डिनरी है। अब इनके बीच में दो जो लोग, एक जो है मतलब ऑलमोस्ट उत्तराधिकारी बनने वाला है और दूसरा जो है मतलब एक नॉर्मल सा डिसिपल है। अब इनका लव स्टोरी कैसे आगे बढ़ता है ये हम देखेंगे स्टोरी में। ये जो स्टोरी है ये इस पार्ट को मैं यहीं पे कंप्लीट कर रही हूँ, यानी कि वर्ल्ड बिल्डिंग यहीं पे कंप्लीट कर रही हूँ, ठीक है। मतलब आगे स्टोरी में कैसे मेन स्टोरी जो होगी प्रोग्रेस करेगी वो नेक्स्ट एपिसोड से हम जानेंगे। इस स्टोरी में ना आपको काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना आ, मतलब थोड़ी सी अलग लगेंगी, क्योंकि मैंने देखा था कि लास्ट टाइम जो मैंने टेल ऑफ इमोर्टल्स शेयर कर रही हूँ उसमें काफ़ी लोगों ने मुझे बोला था कि उनको वे विजन टॉप नहीं चाहिए, उनको लानवंजी टॉप चाहिए। तो इसीलिए लानवंजी को टॉप बनाने के लिए मेरी स्टोरी में मुझे काफ़ी सारी चीज़ें ना अलग करनी पड़ रही है। यानी कि जो जो चीज़ें वे विजन के साथ हुई थी, जो होता है ना अनटेम्ड में, वही सारी चीज़ें इसमें लनवंजी के साथ होंगी, क्योंकि स्टोरी का बिल्डिंग ही ऐसा है कि जो मेन करेक्टर है यानी कि जो बॉटम रहेगा वो ज़्यादा पावरफुल रहेगा और जो टॉप रहेगा वो पहले कम पावरफुल रहेगा, फिर धीरे धीरे वो स्ट्रांग बनेगा और वो बाद में ना डेमोनिक पाथ जो वेई वुशियन ने लिया था वैसे ही पाथ में भी जाएगा। मैं पहले आपको बता रही हूँ उस स्टोरी में ना वो डेमोनिक पाथ में भी जाएगा, मतलब वेई वुशियन का कैरेक्टर जो है इस स्टोरी में लैन वनजी के पास रहेगा और लैन वनजी का कैरेक्टर जो है वेई वुशियन के पास रहेगा। ये मैं कंफ्यूजन क्यों हो रहा है, क्योंकि आप लोगों ने बोला कि आप लोगों को वांगजियन सुनना है यानी कि लान वनजी टॉप सुनना है, तो इसीलिए जो है ना स्टोरी को मैं ऐसे बना रही हूँ, इसीलिए आपको स्टोरी सुनने में थोड़ा सा अटपटा लगेगा जिनको अनटेम से रिलेट करना है स्टोरी को, तो इसलिए मैं स्टोरी को जो है ना आगे अभी नहीं बढ़ा रही हूँ। इस एपिसोड को मैं यहीं पे आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जिनको भी लगता है कि नहीं स्टोरी जो है थोड़ा सा अटपटा लगेगा सुनने में कि लानमंजी का कैरेक्टर थोड़ा सा अलूफ है, वो लैन क्लैन का मेंबर होना चाहिए, वो बिल्कुल सही पाथ पे होना चाहिए, वे विजन को जो है ओरिजिनल अनटेम जैसे ही होना चाहिए, यानी कि थोड़ा सा मतलब कमज़ोर रहेगा फिर वो स्ट्रांग बनेगा, फिर उसके पास जो है ना डेमोनिक पावर्स आ जाएंगी, फिर उसका रिबर्थ होगा, ऐसे बहुत सारी चीज़ें रहेंगी। वैसा चाहते हो तो आप लोग मुझे अभी भी बोल सकते हो, मैं नेक्स्ट एपिसोड जो है इसको डिलीट करके नेक्स्ट एपिसोड जो जैसे ओरिजिनल था वैसे करूंगी, पर उसमें क्या हो जाएगा लैन वनजी जो है वो बॉटम हो जाएगा और वे विजन टॉप हो जाएगा। तो जिनको लैन वनजी को मतलब टॉप रखना है वो आप लोग comment करना, और मतलब जो वाइस वर्सा है आप लोग दोनों ही दोनों साइड से comment करना, और प्लीज़ comment करना। अगर comment किसी ने नहीं किया, मुझे लगा कि कोई सेटिस्फैक्टरी आंसर नहीं मिला है, तो मैं इस स्टोरी को जैसे मैं लिख रही हूँ वैसे ही कंटिन्यू करूँगी, यानी कि लानमंजी टॉप रहेगा पर वो जो है ना वो डेमोनिक पाथ में भी जाएगा और मतलब होता है ना बहुत सारी चीज़ें करेगा, और जो वे भूषण है वो नॉर्मल लानमंजी जैसे ओरिजिनल अंटिम में था वैसा कैरेक्टर लाइफ स्पेंड करेगा। तो थोड़ा कंफ्यूजन होने वाला है मुझे लग रहा है, पर मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं बिल्कुल एक्सप्लेन करूँ ताकि आप लोगों को ना समझ में आए कि ये स्टोरी में क्या हो रहा है। तो आप लोग बिल्कुल मुझे मैसेज करना, जिनको भी कंफ्यूजन लग रहा है, कुछ भी चीज़ में कंफ्यूजन है आप मुझे मैसेज करना, मैं कोशिश करूँगी बीच बीच में शॉर्ट वीडियोस बना के उसको क्लियर करूँ। पर जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा, जो स्टोरी लाइन का मेन वीडियो रहेगा, उसमें मैं ओनली स्टोरी ही एक्सप्लेन करूँगी, और जो कन्फ्यूजन्स रहेंगे मतलब इस स्टोरी में, जैसे ये फर्स्ट पार्ट में मैंने बहुत सारी बातें की हैं, वैसे बातें नहीं करूँगी क्योंकि स्टोरी का ना एक रिदम टूट जाता है। तो मैंने पहले ही बताया था कि जो फर्स्ट एपिसोड है वो ओनली बातें के लिए रहेगा ताकि कन्फ्यूजन क्लियर हो, और सेकेंड एपिसोड से जो है मेन स्टोरी स्टार्ट होगी। जो भी आप लोग का कन्फ्यूजन रहेगा आप मुझे मैसेज करना, कमेंट्स करना, तो मैं उसको बीच बीच में शॉर्ट वीडियोस बना के उसमें डालूंगी ताकि होता ना मेन स्टोरी जो डिस्टर्ब ना हो। तो आप लोग समझ रहे हो, जो क्वेश्चन करना है बताना मुझसे, सारे क्वेश्चंस प्लीज़ करना ताकि होता ना आप लोग को भी कन्फ्यूजन ना हो, आप लोग भी स्टोरी को एंजॉय करो।
और मैं जो है ना मतलब इसीलिए बोल रही हूँ कि जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि बीच बीच में ना इस स्टोरी में काफ़ी सारे शॉर्ट वीडियोस रहेंगे जो मेन स्टोरी लाइन के पार्ट नहीं रहेंगे, जो मैं ओनली चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए होता ना डालूंगी। तो आप लोग प्लीज़ मतलब थोड़ी को स्टोरी को जो है ना सुनना ध्यान से, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बेल का बेल आइकन जो होगा सब्सक्राइब बटन के ऊपर उसका ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना है और कमेंट्स करना, ठीक है। फिर मैं इस पार्ट को यहीं पे कंप्लीट कर रही हूँ। मैं जो है ना कल जो है नेक्स्ट पार्ट लेके आऊँगी, यानी कि मेन स्टोरी लेके आऊँगी। Okay then bye, take care.